पर रहते हाई ही पर काम कर देखिया है। आज की अगर हम इस कहलों के बात करें, इसमें तो हजारों घर Bent चुके हैं। पांठ susceptible हे मकान बने वे जो रहे पुछें। यहां पर देखे हैं, घृडप यह देखे। AH दिखाते हैं। यह देखे, यह देख सकते हैं, यहाँ पर लाइट जली है, पुरा घर बनावा इस तरह से, लाइट पानी मीटर सब कुछ हैं, आस पास में, इतना हो, जैसे पांस हजार हो, दो हजार हो, दस हजार हो, अपने इनकेम्पर हो, यह कोई दोस्तों यहाँ पर बाउंडेशन नहीं है, मुझे इतना है, इतना था जाहिए, बिल्कूल, गैूल, फेक्ट्री के सामने आपको सेस्ते जमीन, अजिका हत इस एंक सपसे सस्ति जमीन, जामी सबसे स सके संे घर भाई यही वह जमीन है, यह दिन कि दला यह आ पर बहु अ धरना पुमें तो प्रां सामने आपकर काम क चाहिए और अच्छी लोकेशन पर चाहिए मैन रोड के पास चाहिए फैक्ट्री के पास चाहिए और बहुत कमेंट करते थे तो कुछ तुमने भी पताया था पिछली बार के भाई कोई सच्टी लाओ बंदे ऐसे कमेंट कर रहे है ठीक है तो आपकी कमेंट देखके और सब की कमेंट देखके सब्सक्राइब कि तो आध नाया धमाकल आया हूँ और नई नई जमीन लाया हों फैक्ट्री के टच में हाईवे के टच में सामने सॉसाइटी के टच में और अच्छी लोकेशन पर सामने फैक्ट्री के मात्र 9000 रुपे कर गच क्या बात है दोस्तों आपको बहुत ही सस्ते में जमीन मिलने वाली है और अभी यहां पर प्रिलाउंचिंग का मतलब होता है अभी जमीन आपके लिए तैयार की जा रही है डबलमेंट का काम स्टार्ट हो गया है आपको सारे प्लॉट्स दिखाएंगे जो बिलकुल उसके सामने बने में जो घर बने में व बाइज और सबस्क्रेंगे सा कोंद काश्फ है में यहां झालभाइयों के लिए उसक्राइब उफरॉब्स घ्र में जमीन महंगे लेक्तमान पर में मेरे बाइज बख्र नौजार घजर मात झालम बाई यह बताइए मीकिल करतें तव क् эта हैं सारी बिल्कुल इता होने वाल ह आओ एक बार देखो zero kilometer कोई बाहर नहों तो दिल्ली में यह किलोमेटर हटके जोस्तों आपको सारी facility दिल्ली की मिलने वाली है अगर mato station की बात करें सिफ्व यार mato station आपको थोड़ी सी दूरी पर मिल जाता है बजनपुरा की बात करें, साधरा की बात करें, साथ से आठ किलोमेटर पे आपको मिल जाता है, आलम भाई अगर हम बात करते हैं यहां पर ISBT, बसद्डा कस्मी रिगेट कितनी दूरी पर है? वह 11 km सिराज भाई और कस्मीरी गेट से यह मानों ज्यादा बाइक से आते हो तो 10 मिंट का रास्ता है और आपका खजूरी बजनपुर आपने सुना होगा यहां से 6 km पड़ता है शादर पड़ता यहां से 7 km और सीव बिहार मेट्रो इस्टेशन पड़ता 3 km और आनंद बिहार बसट्ड़ पड़ता आपका 11-12 km और दोस्तों है भी पूरा दिल्ली 94 के अंदर आता है हम आपको जो यह एरिया दिखाएंगे बिल्कुल 94 के पास वाला सारा एरिया आपको मिलने वाला है इहांपर यहांपर बहुत बड़ा इंडिस्ट्रिय लिया यहांपर आप उससे लग लक्र के मिलने वाली है सिराज भाई कलोनी में हर चीज की सूइधा मिलेगी हमारी यानि लाइट दूंगा पानी मीठा है रोड पके है और आपका सामने फैक्ट्री है काला रोड है हाई वे रोड है सामने सोसाइटी की जमीन है जिसमें फट बड़े बड़े फट बनेंगे और मोके की जमीन लाया मातर नो हजार रुपे गज्द 9000 रुपे गज्द 9000 रुपे गज्द क्या भात है यानि फूरे YouTube पर धुमाकर उने वाला ऐ है फैक्ट्री के सामने वह भी दिल्ली में आपको ऐसी प्रोपर्टी हम दिखा रहे हैं जो कोई नहीं दी सकता प्रैस के अंदर अभी ऐक बार मियाँ से चलते हैं आपको सारी इंडस्टी दिखाएंगे उसके बाद आपको दिखाएंगे उसके आपको दिखाएंगे उसके आस-पास की बसावत और उसके बाद आपको दिखाएंगे बिलकुल प्रि-long진 यह नि जौ Cristiq n. या यि जो तो आलम भाई अभी जो हम इस घर के सामने घड़े हैं यह कितने गच का घर है यह 25 गच का प्लोट जी 25 गच का और देखो टुकडी पटिया में बना के दिया आलम भाई इन बेहन को बना के दिया मैंने यह मेरी बहन है तो दिल्ली से आय है और यह उता है अपने जो प्लोट किस्त के रूप में दे सकते हैं हाँ किस्त पे लिया थे केिस्त पे लिया है यह कि कोई दोस्तों यहां पर बाउंडने से नहीं है कि मुझे इतना चाहिए जितना आपके पास पैसा हो जाए उतनी आप किस तिहां पर दे सकते हैं अब आलम भाई एक और नए घर का काम चला है यह किनका है यह इन भाई काया जी आप कहां से जी बताईये मैं बियार मुझा फ पास भी घर ले लिया है तो यह सारी महरवानी उपर वाले की है यह आलम भाई का अच्छा इनकी भी है उपर वाले की दोनों की तो दोस्तों यहां पर देखो लोगों के पास घर हो गए जो लोग डहनी बादे दिल्ली के आसपास किराए पर रहते थे कापी महंगा किराया पंदा था उनका तो आज की डिट में सर आपको क्या सा लग रहा है आपका खुद का घर हो रहा है जी बहुत अच्छा लग रहा है तो अगर आप दिल्ली में कहीं भी किराए पे रहेंगे सर पांच हियार साथ हियार आठ हियार आपको पचास घचके देने पड़ते हैं जी तो एक यह घर देख सकते हैं आलम भाई कितने घचका घर है यह पचास घचका पचास घचका एक बार दिखाए ते किस तरह से बना हुआ है जो मैं बना कर दे रहा हूं जी अभी काम चल लाए दोस्तों यहां पर अभी थोड़ा सा देखिए लाइड वाट की थोड़ी सी प जो ना हुआ हो एक सामने एक सामने प्राइब ठीक है जी यह रसो यह अच्छा यह रसो यह और इधर किया जी है अश्कुड़ों में बातरूं होगा है अभी ओपर से आपको और दिखा देते हैं इस तो देख सकते हैं इस तरह से पुरा पचास घचका यह पूरा नखसा ब पर देखिए बॉन्डी बननी है इस तरह से और यहां पर एक बार मैं 360 व्यू दिखा देता हूं आपको सबसे पहले आपको दिखाएंगे इसका क्या नाम है इसका पहले ट्रोनिका सिटी नाम ताव इसका नाम है ट्रांस दिली सिगनेचर सिटी तो यहां पर जितने भी लोग हैं वह सब फेक्टी में आपकरी कर सकते हैं यही पर रहते हैं यही पर काम कर रहें आज के एक अगर हम इस कलोनी की बात करें इसमें तो हजारों घर बन चुगे हैं जी देखिए पांच शाजार मकान बने हो जो रहरे पर गोरा यह पर नहीं है इस इदर भी दिखाना चाहे तो दोस्तों जैसे कि हमने आपको बताया था यहां पर आपको खाली प्लॉट मिल जाएगा और अगर आप बना बना या घर लिना चाहते हैं तो वह भी मिल जाएगा आलम भाई यह बताइए अगर यहां पर कोई भी रहता है तो नियर भाई मेट्रो इस्टेशन यानि सहाधर कितनी दूरी पर है शाधर यहां से आठ किलिमेटर है शीव भी हर चार किलिमेटर है और आलम भाई जिसे यहां से हम बात कर लेते हैं दिल्ली का फेमस एरिया करोंट प्लेस आइस बीटी बस अड़ा यह कितनी दूरी प्लेस पंद्रह से सोले किलिमेटर पड़ता शिराज गोगल दीकान पर चून की दूकान दूक्टर की दूकान सब चीज है कलोणी में शीक है तर चीज है तो आलम भाई कोई किस्तों पर लेना चाहे, तो किस्तों के लिए आपके पास क्या बेबस्टा है अगर, खाली फॉलोड लेना है तो, खाली फॉलोड लेना है, तो, आपका बचेटा था, तो, यह लेखे,10-20,50,000 वह जमा करो, तो इससे अच्छी लोकेसिन पर आपको और कहीं प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी , क्योंकि यहांपर देखे आपको आपको जो प्लॉट मिलना है ना उसमें फैसलेटी सारी दिल्ली की मिलनी है यह यह आपको स्कूल भी दिल्ली बाइगा नियरभाई आपको नौकड़ी दिल्ल के पास होने वाली है और आपको ऐसा लेगा कि आप दिली में ही रह रहे तो दोस्तों अभी हम आगे हैं बिल्कुल नई साइड पर और जैसे कि आप लोगों से कहा था आलम भाहिने के बिलकुल फैक्टरी के सामने आपको सबसे सब्सक्राइब तो आलम भाई यही वो जमीन है शी राज भाईयी वो जमीने सामने इह देखा ठी है सब्सक्ता नाम वह एक उसका नाम उसका नाम जजडीने और ये SUGNATURE सिटी यह देखिए दोस्तों यह साइड के लिए राफता है अब यहां पर हम आपको रेट भी बताएंगे लेकिन उससे पहले में दिखा हुआ आपको यह बिल्कुल सामने बसावट आपको मिली है और सामने फैक्टरी मिली है और इसी के साथ आपको लगती हुई हम जमीन लेकर गय क्या बात है वह भी फैक्टरी के पास मैं हाईवे के पास मैं रोड के पास रोड के उधर सारी सरकारी जमीन है और जो फलेट बनेंगे फलेटों की जमीन रोड यहां पर माला बसावट भी है नो हजार रुपे गज एक महीने के अंदर जो मेरा भाई लेना चाहता है उसको नो हजार लगेगा और आज से आज यानि तीस तारीक है अगली तीस तारीक तक आपको नो हजार रुपे गज़ देंगे उसके बाद दोस्तों यहां पर रेट बढ़ जाएंगे सिराज भाई नई साल की खुशी में हैं क्या बात है नई साल का नए अधमा का पहली एक महीन आपने जमीन लॉंच किये यह कितना बड़ा प्रजेक्ट है मैं देख रहा हूं चारों तरह पूरी जमीनी जमीन यह 25 एकड़ का एरिया है और देखो यह आपका रोड आया सीधा यह किलियर कर रहूं पीछे तक और यह सामने मैं रोड होगे देखो एक बाइक गाड़ी ज साथ तो अलम भाई अगर कोई यहां पर आना चाहता है कैसे आ सकता है आपका ओफिस एडरस क्या है मेरा ओफिस खजूरी पुष्टे रोड पर पड़ता है पूजा कलोनी में किसी भी खजूरी आगे किसी भी ओटो वाले से बोलोगे कि आलम प्रोप्टी पर जाना है कोई आपको आलम भाई के पास छोड़ देगा आलम के ओफिस पर छोड़ देगा ठीक है जी और ओफिस से आप साइड विजिट बिल्कुल फ्री में करा आते है कोई दिक्कत निए दिल्ली एंसियार में जो गाड़ी भी बेज देते हैं अब यह बदाई कि पर छोड़ देगी फ आप इस साइड को डबल अप होने से पहले पहले खरीद लें ताकि आपको अच्छा प्रॉपिट हो जाए तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको दिखाएए न्यू लांच प्रॉपर्टी बिल्कुल फैक्टरी के सामने दोस्तों इस वीडियो को जादे जादा सेर करें लाइक करें कमेंट्स करें और आप बताएं कि आपको यहां पर यह प्रॉपर्टी कैसी लगी तो दोस्तों अगर आपको हमारी चोटी सी वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक जरूर करें आपके अपने चैनल से रास हैपी को सस्काइब करें और साथ में होगाई बै पूल भग उताएं कि जरूर की लगषद immortality को सब्सक्राइब करें जिस एक डोगें Mm